तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा, अभी रिसेंटली में Xiaomi ने Mi S2 को ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है चाइना के अंदर। वैसे अभी तक तो आप लोगों को फोन की चाइनीज प्राइसिंग के बारे में तो पता ही चल गया होगा और उम्मीद है ये फोन इंडिया में भी काफी जल्द आ जाएगा। पर इस वीडियो के अंदर हम सब इस फोन को कंपेयर करने वाले हैं पहले से मार्केट में मौजूद and one of the best seller Asus Zenfone Max के साथ। और जैसे कि आप लोगों को भी पता होगा कि ये फोन भी कुछ टाइम से मार्केट में कतई आग लगाया हुआ है। तो आओ यार बिना कोई बकवास किए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं और पता लगाते हैं कि कौन सा फोन होगा आप लोगों के लिए बेस्ट। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। तो सबसे पहले हमेशा की तरह कुछ चीज़ें जो कि आप लोगों को जाननी जरूरी है इस कंपैरिजन से रिलेटेड, और हाँ प्लीज़ इसके बिना आगे मत बढ़िएगा। तो सबसे पहली चीज़, ये कोई इन डेप्थ कंपैरिजन नहीं है, ये बेसिकली initial comparison है जो कि बेस्ड है फोन्स के कुछ स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के ऊपर, you know. तो यहाँ पे जो अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा यार, अभी अभी Mi S2 China के अंदर लॉन्च हुआ है और ये तो पॉसिबल नहीं है कि मेरे हाथों वो फ़ोन लग जाए। तो यहाँ पे जो मैंने क्लिप्स यूज़ की है वो या तो क्रिएटिव कॉलम में, आप लोगों को पता है मैं बार बार बताते रहता हूँ, क्रिएटिव कॉलम वीडियोस का रीयूज़ कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूट्यूब पे तो कम से कम अलाउ होता है। तो उम्मीद है यहाँ पे आप लोग कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर भी मैंने लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप जाके चेक कर सकते हो उनके चैनल्स। सो फाइनली एक लास्ट चीज़ आप लोगों को बता दूँ, अभी तक Xiaomi India की तरफ से कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया कि वो Mi S2 को इंडिया के अंदर लॉन्च कर रहे हैं। तो अब यार मुझे नहीं पता कि कब ये फ़ोन इंडिया के अंदर लॉन्च होगा। सो हाँ, फिलहाल के लिए तो मेरे पास इस चीज़ का कोई भी आंसर नहीं है, पर हाँ कंपेरिजन तो कर ही रहे हैं इस वीडियो के अंदर, तो यार छोटा सा कंपेरिजन ही देख लो। तो अगेन मैंने हमेशा की तरह कुछ पैरामीटर्स बनाए हैं जिनके ऊपर इन वीडियो में दोनों फ़ोन्स को हमने कंपेयर करना है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं डिस्प्ले के बारे में। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि दोनों ही फोन्स में आप लोगों को eighteen is to nine display aspect ratio वाली स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। Xiaomi S2 की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को छः इंचेस की 720 पिक्सल वाली स्क्रीन देखने को मिलेगी, I P S L C D ये स्क्रीन है। और अगर बात करूँ Asus Zenfone Max Pro के बारे में, तो यहाँ पे भी आप अगेन आप लोगों को छः इंचेस की एक फुल एच डी रेजोल्यूशन वाली स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करूँ तो Asus Zenfone Max Pro में आप लोगों को 77% की स्क्रीन टू बॉडी रेशियो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अगर बात करूँ Redmi S2 के बारे में, तो यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलेगी 74.5% की। सो मूविंग ऑन गाइस, और अब बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो अगेन यहाँ पे बिल्ड वाइज दोनों फोन्स ऑलमोस्ट सिमिलर से हैं। यहाँ पे बॉडी दी गई है एल्यूमिनियम की और ये सामने की तरफ से कवर्ड है ग्लास से। अब यहाँ पे ऑफिशियली कोई भी स्टेटमेंट नहीं आया Xiaomi की तरफ से कि Redmi S2 में आप लोगों को कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट देखने को मिले। तो हाँ फिलहाल ये चीज़ तो हमें नहीं पता, पर हाँ मुझे इतना पता है कि Redmi S2 काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है Asus Zenfone Max Pro से। और हाँ यार होगा भी, क्योंकि यहाँ पे बैटरी की कैपेसिटी भी कम दी गई है तो फ़ोन ऑटोमेटिकली स्लिम हो जाता है और हाँ दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अब जो भी है यहाँ पे मैं आप लोगों को एक ज़रूरी बात बता दूं, तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि एक एडवांटेज हो जाता है Asus Zenfone Max Pro के साथ, वो ये कि यहाँ पे आप लोग दो वोल्टी चला सकते हो इस फ़ोन के साथ, साथ में एक एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो।
तो जहाँ तक मुझे याद है Xiaomi के किसी भी फ़ोन में ये फीचर आप लोगों को देखने को नहीं मिलता। तो हाँ, ये एक एडवांटेज हो जाता है Asus Zenfone Max Pro के साथ। सो कैसे अब बात कर लेते हैं कैमरास के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करना चाहता हूँ Asus Zenfone Max Pro के बारे में। तो यहाँ पे आप लोगों को डुअल रेयर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा पीछे की तरफ। यहाँ पे एक कैमरा दिया गया है तेरह मेगापिक्सल का, अपर्चर दिया गया है एफ टू पॉइंट टू का, one point one two micron pixel का पिक्सल साइज यहाँ पे दिया गया है। और इसे कंबाइन करता है एक पाँच मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग कैमरा, यहाँ पे अपर्चर दिया गया है एफ टू पॉइंट फोर का, one point one two micro pixel का पिक्सल साइज यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आप लोगों को। आप इस फोन के बैक कैमरे से फोर के थर्टी फ्रेम पर सेकंड तक में रिकॉर्ड कर सकते हो। सो गाइस, फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो जैसा कि मैंने पहले वीडियो में भी कहा था, इस फोन का फ्रंट कैमरा एवरेज सा है और यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा आठ मेगापिक्सल का एक कॉमन सा सेंसर। यहाँ पे अपर्चर दिया गया है एफ टू पॉइंट टू का, वन पॉइंट जीरो माइक्रोन पिक्सल का पिक्सल साइज है, एलईडी फ्लैश यहाँ पे आप लोग देखने को मिल जाएगा इस फोन के फ्रंट कैमरा में। अब बात कर लेते हैं Xiaomi Redmi S2 के कैमरा के बारे में। तो इस फोन में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा एक बारह मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जहाँ पे अपर्चर दिया गया है एफ टू पॉइंट टू का, one point two five micron pixel का पिक्सल साइज यहाँ पे दिया गया है। और हाँ, अगेन इस कैमरा को भी कंबाइन किया गया है एक पाँच मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसिंग कैमरा के साथ। यहाँ पे आप लोगों को जायरोस्कोप की तरफ से ई एस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि हेल्प करेगा आपकी वीडियोस को स्टेबलाइज करने में। वैसे आपको बता दूं Asus Zenfone Max Pro में भी एक अपडेट के थ्रू ई एस का सपोर्ट आ गया है, तो दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इस फोन के फ्रंट कैमरे की बात कर लेते हैं। और हाँ, ये एक हाईलाइटिंग फीचर रहा इस फोन में। तो यहाँ पे आप लोगों को सोलह मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट जीरो के अपर्चर वाला दो माइक्रोन पिक्सल वाला एक कैमरा देखने को मिल जाता है। अब कंपनी कहती है कि यहाँ पे पिक्सल बिनिंग का यूज़ किया गया है और हाँ, लो लाइट्स में ये अच्छे खासे सेल्फीज ले सकती है। अब वैसे कंपनी का यहाँ पे तो ये भी कहना है कि ये अब तक का सबसे बेस्ट सेल्फी कैमरा वाला रेडमी डिवाइस है। अब सच कहूँ तो गाइज यहाँ पे ये कहना कि कौन सा फ़ोन का कैमरा ज़्यादा अच्छा है, मेरे ख्याल से बहुत जल्दी होगा, क्योंकि मैंने अभी तक Redmi S2 को टेस्ट नहीं किया है। तो फिलहाल के लिए इसको यहीं पे छोड़ के आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। और मुझे नहीं लगता आप लोगों को कुछ बताने की ज़रूरत है, क्योंकि स्नैपड्रैगन 636 इजीली बीट कर देगा स्नैपड्रैगन 625 को, तभी यार एक बार बता देता हूँ। तो जैसा कि हम सब जानते हैं Asus Zenfone Max Pro India में तीन वेरिएंट्स पे आता है, तीन जी बी रैम, बत्तीस G B internal memory, छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी इंटरनल मेमोरी और चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी इंटरनल मेमोरी। अब अगर बात करूँ Xiaomi S2 के बारे में, तो यहाँ पर ये फ़ोन दो वेरिएंट पे आता है, तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी इंटरनल मेमोरी और चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल मेमोरी। दोनों फ़ोन्स की प्रोसेसर की बात करूँ तो Redmi S2 में आप लोगों को स्नैपड्रैगन 625 देखने को मिल जाता है। और अगर बात करूँ Asus Zenfone Max Pro की, तो यहाँ पे आप लोगों को स्नैपड्रैगन 636 देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे बेंचमार्क्स है जो कि आप लोगों को मैंने डिस्प्ले कर दिया स्क्रीन के ऊपर, आप लोगों को रफ आइडिया मिल जाएगा कि कौन। मुझे नहीं लगता आप लोगों को कुछ भी एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। आगे बढ़ते हैं गाइस और आप बात करते हैं बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में। तो हाँ यार, यहाँ पे भी Asus Zenfone Max Pro काफ़ी ज़्यादा आगे है Redmi S2 से अगर कंपेयर करें।
क्योंकि आप लोगों को Asus Zenfone Max Pro में पाँच हज़ार मिली एम्पायर की बैटरी देखने को मिलती है। वहीं अगर कंपेयर करें इस बैटरी को S2 के बैटरी से, तो यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ तीन हज़ार अस्सी एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। दोनों फोन्स में आप लोगों को डेटा ट्रांसफर और चार्जिंग के लिए माइक्रो यूएसबी का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो अब जो भी है, अब बात कर लेते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ आप लोगों के पर्सनल प्रेफरेंस के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। और रही मेरी बात, तो मुझे यार Asus Zenfone Max Pro का यूज़र इंटरफेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पे आप लोगों को एंड्रॉइड ओरियो का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा 8.0। और वैसे ऐसी बात नहीं है, Redmi S2 में भी आप लोगों को एंड्रॉइड 8.0 का सपोर्ट देखने को मिलता है। पर यहाँ पे जो चीज़ मुझे पसंद है वो है स्टॉक एंड्रॉइड, और ये चीज़ आप लोगों को Redmi S2 में नहीं मिलती। और यार बस इस कंपैरिजन को यहीं पे ख़त्म करो। आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि आपको Redmi S2 कैसा लगा। अब यार बात रहती कि कौन सा फ़ोन जीतता है, तो क्लियरली यार यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है Asus Zenfone Max Pro अभी भी दस ग्यारह हज़ार रुपये में राजा बन के बैठा है। ठीक है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार वो भी कर देना, बेल आइकन को भी दबा देना। चलो फिर मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।